mk education चैनल में आपका स्वागत है। हम दिखाते हैं सरकारी विभाग की लेटेस्ट खबरें व आदेश। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को कर ले सेलेक्ट ताकि सबसे पहले हमारी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
मध्य प्रदेश शासन,का शानदार आदेश जारी, कर्मचारियों के हित में मिलेगा ये लाभ। मध्यप्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय, वल्लभ भवन, भोपाल। आदेश क एक हजार आठ सौ सोलह बटा तेरह लाख पंद्रह हजार चार सौ इकसठ two O two three two zero one वित्त विभाग के परिपत्र क एफ छह दो भोपाल, दिनांक the six of October twenty twenty three two thousand six नियम चार दिनांक तेरह अगस्त 2008 के प्रावधानानुसार विश्रामावकाश की अवधि में शैक्षणिक संवर्गों के कर्मचारियों को ड्यूटी पर आहूत किए जाने के प्रशासकीय अधिकार निम्नानुसार है। एक, संबंधित कलेक्टर एक वर्ष में अधिकतम पंद्रह दिन। दो, विभागाध्यक्ष एक वर्ष में अधिकतम तीस दिन। वित्त विभाग के परिपत्र क four one nine two O eight नियम चार दिनांक 16 जून 2008 से उपरोक्त व्यवस्था दिनांक 1 जनवरी 2008 से लागू किए जाने के आदेश जारी किए गए हैं।
दो दिनांक एक जनवरी 2008 से लेकर इस आदेश के जारी होने के दिनांक तक की अवधि के ऐसे प्रकरण जिनमें शैक्षणिक संवर्ग के शिक्षकों को संकुल प्राचार्य अथवा अन्य अधिकारी की अनुशंसा के क्रम में विश्रामावकाश में शासकीय कार्य में संलग्न किया गया है तथापि अर्जित अवकाश का अनुमोदन सक्षम स्तर से नहीं कराया गया है अथवा अनुमोदन की प्रक्रिया प्रचलन में है, के निराकरण के संबंध में राज्य शासन द्वारा निम्नलिखित निर्देश जारी किए जाते हैं।
एक, उपरोक्त पैरा में वर्णित समस्त प्रकरणों के समय सीमा में निराकरण हेतु एजुकेशन पोर्टल पर आवश्यक मॉड्यूल तैयार किया जाएगा।
दो, समस्त संकुल प्राचार्य मॉड्यूल अनुसार शिक्षकों की जानकारी एवं वांछित अभिलेखों की प्रति पोर्टल पर अपलोड करेंगे। तीन, समस्त जिला शिक्षा अधिकारी जानकारी का सत्यापन कर प्रकरण को लॉक करेंगे। चार, उपरोक्त प्रकरणों पर संचालनालय लोक शिक्षण के स्तर पर परीक्षण उपरांत आवश्यक स्वीकृति आदेश ऑनलाइन जारी किया जाएगा। स्वीकृति आदेश संबंधित शिक्षकों एवं अधिकारियों को क्रमशः शिक्षा मित्र एवं एजुकेशन पोर्टल पर उपलब्ध होगा। पाँच, पोर्टल पर समस्त प्रकरणों की जानकारी दिनांक 31 दिसंबर 2023 तक अपलोड की जाए। जानकारी अपलोड करने की जवाबदारी संबंधित संकुल प्राचार्य एवं जिला शिक्षा अधिकारी की होगी। नियत समय सीमा में जानकारी अपलोड न करने की स्थिति में संबंधित प्राचार्य एवं जिला शिक्षा अधिकारी की जवाबदेही नियत की जा सकेगी। छह, संचालनालय लोक शिक्षण द्वारा जारी स्वीकृति के आधार पर संबंधित शिक्षक को अर्जित अवकाश की पात्रता होगी। उक्त आदेश की प्रविष्टि संबंधित के सेवा अभिलेख में संकुल प्राचार्य के स्तर से की जाएगी। सात, भविष्य में ऐसे प्रकरणों का निराकरण उपरोक्त प्रक्रिया से ऑनलाइन किया जाएगा। उपरोक्त निर्देशों के पालन में सर्व संबंधितों द्वारा आवश्यक कार्यवाही की जाए। मध्य प्रदेश के राज्यपाल के नाम से तथा आदेशानुसार मंजूषा विकांत राय, उप सचिव, मध्य प्रदेश शासन, स्कूल शिक्षा विभाग।